चलो इस मस्त मौसम में बनाते हैं मूंग दाल की बड़ी मज़ेदार रेसिपी। अगर आप प्याज, आलू, टमाटर इन सब के पकौड़े खा खा के ना bore हो चुके हो तो जल्दी से हरी मूंग की दाल जो है ना वो दो घंटे के लिए भिगो दो। अगर हरी वाली मूंग नहीं भी है तो धुली वाली भी चलेगी, लेकिन हाँ इसमें हरा रंग जो आ जाता है ना बस वो क्या ही बताऊँ, मज़ेदार होता है और धुली वाली से ज़्यादा अच्छा होता है। तो अब हमने यहाँ पे क्या किया ना, बहुत ही कम जो इसके छिलके हैं ना निकाल लिए, जो ऊपर ऊपर के हैं वही निकाले हैं, बाकी सारे नहीं निकाले, थोड़े थोड़े से हमने पड़े रहने दिए हैं। अब इसको पूरा छन्नी पर रखना है क्योंकि इसका पानी निकल जाना चाहिए। अगर इसका पानी नहीं निकलेगा तो ये बहुत लूज़ हो जाएगी। तो इस चक्कर में ना अगर आप नहीं फंसना चाहते, लूज़ नहीं करना चाहते, तो इसका पानी अच्छे से निकालना और उसके बाद ही आपको इसे जार में डालना है। ध्यान रहे पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्या है ना कि हल्का सा पानी अगर हो जाएगा तो जो बैटर है ना वो काफ़ी लूज़ हो जाएगा, तो पकौड़ियाँ बहुत अच्छी गोल गोल सी नहीं बन पाएंगी। फिर हम डाल देंगे इसमें अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से हम पीस लेंगे। पीसने के बाद आप देख पा रहे हो ये जो मैंने निकाला है ये किस टाइप का दिख रहा है, क्योंकि ये बहुत मैटर करता है। अभी जो दिख रहा था इसको हमने तूफान की स्पीड से फेंटा, तो आप देख पा रहे हो कलर कितना चेंज हो चुका है और कितना फूल चुका है। जब आपके बैटर में ऐसी हवा सी भर जाए ना तब आपको टेस्ट करना है। पानी का कटोरा लेना है एक और उसमें पकौड़ी डालनी है, बस तैरती हुई होनी चाहिए। अगर पकौड़ी फ्लोट कर रही है मतलब बिल्कुल सही जा रहे हो। अब हम इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा जीरा और साथ में जाएगा इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च भी, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आ जाता है। अब तल लेते हैं। तो मैं यहाँ अगारो की Honeycomb वाली कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ और इसमें भर दूंगी तेल, और तेल आप कम ही डालना, और इसके बाद एक एक करके बड़ी बड़ी मोटी मोटी पकौड़ियाँ इसमें डालना शुरू कर देंगे। अगर आपका जो बैटर है वो अच्छे से नहीं फिटा है तो पकौड़ी तलने में चिपक जाती हैं, लेकिन अगर अच्छे से फिटा है तो ये नाचेंगी, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी सरफेस पे और ये ना ऐसे मटक मटक करना तैयार हो जाएंगी। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप ये है कि उसको फेंटना ज़रूर है, और फेंटने के बाद ही आप जब तलोगे ना तो ये जो पकौड़ियाँ हैं ना इतनी गज़ब बनकर तैयार होंगी कि आप इसे बार बार खाना चाहोगे, और अंदर से भी इतनी अच्छी पकेंगी बिना सोडा का यूज़ किए। अब जब पकौड़ी पककर तैयार हो जाए तब आप इसे निकाल लें और बिल्कुल हाई फ्लेम पे इसको नहीं पकाना है, इसको आराम आराम से मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। और अब आप देख पा रहे हो कितनी फूली फूली सी जो पकौड़ी है मूंग दाल की स्पेशली वो बनकर तैयार है। काफ़ी लोगों को उड़द दाल सूट नहीं करती, ये मूंग दाल की पकौड़ी बहुत मज़ेदार लगेगी खाने में। अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो सर्व करने के लिए आप चाहो चटनी या सॉस किसी का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ सॉस के साथ खाने जा रही हूँ, लेकिन आपको दिखा दूँ मैं कि अंदर के नज़ारे कैसे हैं। ये कितनी मस्त ही पक कर तैयार है, अंदर पूरा एकदम रुई जैसा लग रहा है और ये काफ़ी अच्छा स्पॉन्ज बनकर तैयार है। तो खाओ पियो मज़े करो और खुश रहो। मैं चली सारी की सारी निपटाने। बाय।